तो जब से कथावाचकों के द्वारा और बाबा रामदेव के द्वारा गोबर के फायदे बताए गए हैं, तब से लोगों ने गोबर को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, अब लोग इतने ज़्यादा सीरियस हो चुके हैं कि पहले गोबर का उपयोग घर में लीपने के लिए, अपने घर को शुद्ध करने के लिए किया जाता था, लेकिन दोस्तों अब गोबर का उपयोग कुछ लोग खाने के लिए भी कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आइए दोस्तों आपको हम एक वीडियो क्लिप दिखाते हैं जिसमें एक सज्जन सर्वश्रेष्ठ गोबर खाने का तरीका बता रहे हैं। ये बता रहे हैं कि गोबर कैसे खाना चाहिए और गोबर को उपयोग कैसे करना चाहिए। आइए सुनते हैं इन सज्जन की बातें।
देखिए ये आपके सामने ये गोमय गोबर है, दिख रहा है आपको? ये गौशाला में बैठा हूं मैं और ये देखिए गोबर, और ये आपके सामने मैं खा रहा हूँ। इसको खाना कैसे है, आपको अच्छा सा चबाएं, उसका रस अंदर पिए, या कहीं रस निकाल के कपड़े से भी आप पी सकते हैं, लेकिन ये मैं आपके सामने खा रहा हूँ। ये करीब चार महीनों से तो मैं प्रतिदिन कर रहा हूँ। ये देखिए, ये इस प्रकार से अब रस इसका निचोड़ के जो बचे वो वापिस आप बाहर निकाल सकते हैं। ये देखिए, हाँ, क्या आनंद आ रहा है। जय गौ माता की।
आइए दोस्तों आपको हम इसका एक लाइव प्रूफ दिखाते हैं जिसमें आप देखेंगे कि एक व्यक्ति किस तरह से गोबर को रोटी में लपेट के खा रहा है। इस वीडियो क्लिप में देखिएगा दोस्तों, ये व्यक्ति किस तरह से गोबर उठा रहा है, फिर उसको रोटी में लपेटा और खा गया। आप खुद देखिए। चलिए दोस्तों, आपने इस वीडियो को देख लिया। एक वीडियो और आपको हम दिखाने वाले हैं जब से श्री अनिरुद्ध आचार्य जी ने, जो हमारे यहाँ कथावाचक हैं, मध्य प्रदेश जबलपुर के रहने वाले श्री अनिरुद्ध आचार्य जी अब वृंदावन में रहते हैं और वृंदावन से ही कथा करते हैं। तो दोस्तों उन्होंने एक बार अपनी कथा में ये कहा था, गोबर से नहाने से, गोबर को चेहरे पर लगाने से हमारे चेहरे का निखार बढ़ता है। तब से एक महिला ने बहुत ज़्यादा सीरियस ले लिया और किस तरह से अपने मुख को गोबर के, जो मतलब गोबर होता है, उसमें मुंह को डाल दिया। आइए इस वीडियो को देखिए। तो दोस्तों आपने इस वीडियो क्लिप में देखा किस तरह से महिला अपने चेहरे को सुंदर बनाने के लिए कोई भी एक्सपेंस ना करते हुए सीधे गोबर से अपने मुख को धो लिया। एक और वीडियो आपको हम दिखाने वाले हैं जिसमें कथावाचकों के द्वारा कहा गया था कि गोमूत्र से स्नान करने से सभी प्रकार के रोग दूर होते हैं। तो एक बच्चे ने बहुत ज़्यादा सीरियस ले लिया और वो भी जो गोमूत्र होता है उससे स्नान करने लगा। आप वीडियो क्लिप में खुद देख सकते हैं।
तो दोस्तों आपने वीडियो में देखा, आइए दोस्तों आपको हम एक और वीडियो दिखाते हैं जिसमें एक व्यक्ति ने जो गौ माता होती है उससे भी हम बात नहीं कर रहे हैं। आइए आपको हम एक वीडियो ऐसा दिखाने वाले हैं जिससे, जिसके बारे में कथावाचकों ने नहीं कहा, किसी ने नहीं कहा, लेकिन अब आदमी का दिमाग है तो आदमी थोड़ा सा कंपेयर कर लेता है अपने अकॉर्डिंग। तो इस व्यक्ति ने गाय को छोड़कर, गाय को छोड़कर भैंस का मूत्र लिया, वो किसमें लिया, एक जग में भरा और फिर उसका कैसे उपयोग करता है दोस्तों आप देखकर चौंक जाएंगे। इस वीडियो को देखिए। तो दोस्तों आपने वीडियो में देखा किस तरह से गोलगप्पे खाए जा रहे हैं। अब आपको गोलगप्पा खाने के लिए इमली पानी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सीधे गोमूत्र या फिर भैंस के मूत्र को डालकर खा सकते हैं, जैसे कि इस व्यक्ति ने खाया। वैसे दोस्तों इनके जैसा कोई करता नहीं, ये बहुत बड़ा अंधविश्वास है। अब लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा मतलब दूसरे तरीके से लेना चालू कर दिया, जबकि गोबर का जो उपयोग है वो घर को लीपने के लिए है। और कहते हैं कि जब पूजा पाठ होती है तब गोबर का उपयोग किया जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि खाने के लिए। दोस्तों खाने के लिए ईश्वर ने हमको दिया है, हमको कई प्रकार की सब्जियां दी हैं, कई प्रकार के अनाज दिए हैं और बहुत सारे फल दिए हैं खाने के लिए, तो वो खाना है, ये नहीं कि ये खाना है। तो दोस्तों ये वीडियो उनके लिए है। अगर ये व्यक्ति, जो ये व्यक्ति ये वीडियोस बना रहे हैं ये गोबर वाले, वो अगर ये देख रहे हो तो हम उनसे निवेदन करना चाहते हैं कि प्रभु आप खाना खाइए, जो ईश्वर ने दिया है आपको खाने के लिए वो खाइए, जो खाने के लिए नहीं है वो क्यों खा रहे हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर देना, वो भी दोस्तों हम आपके लिए बिल्कुल इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। जय श्री राम।